क्या SSB Interview के लिए Coaching लेना चाहिए? क्या SSB Interview की Coaching से चांसेस ऑफ रिकमेंडेशन बढ़ जाते हैं? ये दो सवाल लगभग हजारों बार मुझसे व्हाट्सएप पे पूछे गए। डिफेंस एस्पिरेंट्स नमस्कार, मैं अभिनव मेहरोत्रा आपका स्वागत करता हूं Trishul Defence Academy के Youtube चैनल पे। एक सवाल जो जनरली हर डिफेंस एस्पिरेंट के माइंडसेट में रहता है कि क्या SSB Interview की Coaching से चांसेस ऑफ रिकमेंडेशन बढ़ जाते हैं? इस सवाल का उत्तर देने से पहले मैं आपको थोड़ा हिस्ट्री में ले जाता हूं। 1940s में, प्रिसाइसली 1943 में ब्रिटेन ने 6 सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड्स भारतीय आर्मी को, इंडियन नेशनल आर्मी को सौंप दिए थे और कहा था कि ऑफिसर्स का सिलेक्शन तुम इस SSB Interview बोर्ड्स के थ्रू करो, इस 5 दिन की प्रक्रिया से। तब साइकोलॉजिकल टेस्ट पे ज्यादा फोकस होता था, तब जीटी और इंटरव्यू पे कम फोकस होता था। लेकिन जब देश आजाद हुआ तब से इक्वल फोकस रखा गया interview, GTO part and psychology part पे। 1943 से आज 2023 तक SSB Interview के प्रोसेस में कोई ज्यादा बड़े चेंजेस नहीं आए। 5 दिन के ये इंटरव्यू प्रोसेसेस चेक करते हैं कि आपके अंदर ऑफिसर्स लाइक क्वालिटी है या नहीं है। इस बात से एक चीज समझ आती है कि 43 से लेके 2023 तक आज 80 सालों में लगभग प्रोसेस बिल्कुल सेम है। मतलब अगर कोई पुराना तजुर्बेदार है जो SSB Interview क्रैक करके आया है, उसके तजुर्बे से कुछ सीख मिल सकती है। ऐसा ज्ञान यही हो रहा है, अभी तक यही समझ आ रहा है। लेकिन डिफेंस एस्पिरेंट्स अभी ठहरिए, अभी किसी भी कंक्लूजन पे अभी मत पहुंचिए। अब बात करते हैं SSB Interview के प्रोसेस के बारे में। नेशनल डिफेंस एकेडमी वो एंट्री जिसके माध्यम से 16.5 से 19.5 के बाद ट्वेल्थ पास बच्चा फौज में अफसर बनता है, उसको भी 5 दिन का इंटरव्यू देना है। वहीं ग्रेजुएट एंट्री जैसे CDS, जैसे AFCAT, उसमें भी 5 दिन का इंटरव्यू प्रोसेस देना है। यानी कि क्लास ट्वेल्थ पास बच्चा भी और ग्रेजुएट या ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर वाला बच्चा भी, ये दोनों सेम इंटरव्यू प्रोसेस दे रहे हैं, ये दोनों 5 दिन का सेम इंटरव्यू की प्रक्रिया दे रहे हैं। अब मानी बात है कि 10+2 के पास हुआ स्टूडेंट या 10+2 स्टूडेंट जो ट्वेल्थ में है, उसका एक्सपोजर लेवल ग्रेजुएट के एक्सपोजर लेवल से कम होगा, उसका मैच्योरिटी लेवल ग्रेजुएट के मैच्योरिटी लेवल से कम होगा। इसके बावजूद इन दोनों एज ग्रुप्स के बच्चों को SSB interview देना पड़ रहा है। यानी कि SSB interview process as के हिसाब से नहीं बदलेगा। जब 1940 से चला आ रहा है वो तब नहीं बदला, और एंट्री के हिसाब से भी नहीं बदलेगा कि एनसीसी की अलग SSB होगी या जैग लॉयर साहब की अलग SSB होगी, सबका यूनिफॉर्मिटी है। अब डिफेंस एस्पिरेंट्स आप ये सोच रहे होंगे जब सब कुछ यूनिफॉर्मिटी भी है और 1943 से प्रोसेस भी नहीं बदला तो चलो जी फ्री का कंटेंट ले लेते हैं, Youtube से डाउनलोड कर लेते हैं, ढूंढ लेते हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, देख लेते हैं, टैट वैट एस आर टी, वहीं से प्रैक्टिस हो जाएगी, वहीं से काम हो जाएगा। पर डिफेंस एस्पिरेंट्स, SSB interview आपके एटीट्यूड का एक टेस्ट है, आपके एडेप्टेबिलिटी नेचर का एक टेस्ट है। डिफेंस एस्पिरेंट्स, SSB interview आपकी क्वालिटीज का, आपकी पर्सनैलिटी का टेस्ट है। पर्सनैलिटी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की तरह पढ़ाई नहीं जा सकती, पर्सनैलिटी के लिए गाइड किया जा सकता है। SSB interview coaching असल में कोई Coaching नहीं होती, SSB interview guidance होती है। ये गाइडेंस तब सक्सेसफुल होती है जब आप ट्रेंड एसेसर्स जैसे इंटरव्यूइंग ऑफिसर, जीटीओ ऑफिसर और साइकोलॉजिस्ट के गाइडेंस में ये पूरा प्रोसेस समझते हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की Coaching जरूरी होती है जेई का पेपर क्रैक करने के लिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का Coaching होती है नीट के पेपर क्रैक करने के लिए। पीसीएम की Coaching ज़रूरी है NDA की के एंट्रेंस पेपर को क्रैक करने के लिए। लेकिन जो पर्सनालिटी का टेस्ट है इसके लिए कोई Coaching या कोई Youtube का फ्री कंटेंट या कोई ब्लॉग का फ्री कंटेंट कुछ नहीं कर सकता। आज हजारों लाखों साइट्स पे TAT, VAT, SRT, SDT, GTO के lecturate topics, group planning exercises, group discussions available हैं। स्क्रीनिंग के लिए ऑफिसर इंटेलिजेंस रेटिंग टेस्ट के पेपर्स अवेलेबल हैं, लेकिन इसके बावजूद कैंडिडेट्स स्क्रीन इन नहीं होते। सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी परसेंट कैंडिडेट्स पहले दिन ही छट जाते हैं, क्योंकि उनके अंदर इतनी ईगरनेस रहती है, इतना डेस्पिरेशन रहता है फौज की वर्दी के लिए कि वो एग्रेसिवनेस दिखा देते हैं, वो एग्रेसिव हो जाते हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स, जब कभी सिविल में आप कभी नौकरी लेने जाओ तो आप उस नौकरी के बारे में समझ लेते हो। सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो है उसको पता है कि उसका काम क्या है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का है। मैकेनिकल इंजीनियर है उसका पता है काम मशीनों से रिलेटेड है। लेकिन फौज में अलग-अलग सर्कमस्टेंसेस में अलग-अलग काम है। जिस तरीके से आप राजस्थान में ड्यूटी कर रहे होगे उस तरीके से आप सियाचिन ग्लेशियर में ड्यूटी नहीं कर पाओगे। तो आपके अंदर अडेप्टिंग नेचर होना चाहिए, आपके अंदर एटीट्यूड होना चाहिए ब्रदरहुडनेस का, जिसको चेक करते हैं तीन assessors, GTO, psychologist and interviewing officer. Defence aspirants, मेरा हर एक डिफेंस एस्पिरेंट से अनुरोध है कि किसी भी ऑफिसर से, किसी भी रिकमेंडेड कैंडिडेट से Coaching मत लीजिए, क्योंकि आपकी पर्सनालिटी, उनकी पर्सनालिटी, मेरी पर्सनालिटी और जितने व्यूअर्स देख रहे हैं, हम सबकी पर्सनालिटी अलग-अलग है। हमें पर्सनालिटी के लिए गाइडेंस लेनी है, ना कि Coaching लेनी है। और गाइडेंस भी ट्रेंड एसेसर्स के अंडर, जैसे कर्नल पंकज मेहरोत्रा, जो कि खुद आर्मी बोर्ड के डिप्टी प्रेसिडेंट थे, उनके नेतृत्व में पूरा का पूरा आर्मी बोर्ड इलाहाबाद ऑपरेट करता था, आर्मी बोर्ड भोपाल ऑपरेट करता था। वो खुद एक्स इंटरव्यूइंग ऑफिसर हैं जिन्होंने सत्तर हजार से ज्यादा कैंडिडेट्स का स्क्रीनिंग प्रोसेस एंड इंटरव्यू लिया है। कर्नल सौमित्रो दत्त सर, जो कि डीआईपीआर ट्रेंड जीटीओ ऑफिसर है, कपूरथला बोर्ड में थे वो। ऐसे एसेसर्स से सीखने को मिलेगा, ऐसे एसेसर्स से अपनी पर्सनैलिटी में चेंजेस लाने का मौका मिलेगा, ऐसी, ऐसे एसेसर्स से पॉजिटिव एटीट्यूड क्या होता है वो सीखने को मिलेगा। और वो चीज़ चाहिए फौज में अफसर बनने के लिए। फौज में अफसर बनने के लिए नब्बे परसेंट नहीं चाहिए, फौज में अफसर बनने के लिए अंग्रेज होना ज़रूरी नहीं है, फौज में अफसर बनने के लिए छः फुट दो इंच हाइट होनी ज़रूरी नहीं है, फौज में ऑफिसर बनने के लिए एटीट्यूड, एटीट्यूड एंड एटीट्यूड की ज़रूरत है। पॉजिटिव एटीट्यूड की, ब्रदरहुडनेस की, लीडरशिप की, और ये सारी चीज़ें ट्रेंड एसेसर के गाइडेंस में करेंगे तो चांसेस ऑफ सिलेक्शंस ज़्यादा होंगे। इसलिए डिफेंस एस्पिरेंट्स, अगर आप भी SSB interview फेस कर रहे हैं तो आज ही Trishul Defence Academy को ज्वाइन करिए। चौदह दिन के इस कैप्सूल कोर्स में प्रत्येक दिन ऑफिसर इंटेलिजेंस रेटिंग टेस्ट है ताकि आपकी रीजनिंग स्किल्स सुधरें। प्रत्येक दिन लेक्चरेट एंड ग्रुप डिस्कशंस हैं ताकि आपका कॉन्फिडेंस लेवल डेवलप हो। आपका one to one drilling interview है ताकि आपको प्रेशर हैंडल करना आए। जीटीओ ग्राउंड है ताकि आपको ग्रुप को कैसे मैनेज करना है, कैसे ग्रुप से काम लेना है वो समझ आए। और इसी को गाइडेंस बोलते हैं। तो डिफेंस एस्पिरेंट्स आज ही आए Trishul Defence Academy और अपनी पर्सनालिटी में फर्क देखें। थैंक यू, जय हिंद।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा Coaching इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.